नमस्कार जै हर्याना टीवी चैनल में मैं स्वागत करता हूँ मैं करमवीर सारसर और आज मैं पहुंचा हूँ चूरू डुष्टी के तारा नगर छेतर के अंदर और राजपूरा मारक जो हडियाल रोड जाता है वहाँ पे हम आपको दसा दिखाऊंगा मैं इस रोड की हाला तो अब कि क्योंकि सरकार के जो बड़े बड़े दावे हैं वह अपना टेक्स तो टाइम पढ़े लेंगे हर चीज लेंगे एक मिन्टों की बात करना चाहूँगा आप इस रोड पे जा रहे हो आपको कितनी तकलिव हो रही है बहुत तकलिव हो रही है बहुत तकलिव और से सरकार से आप क्या मांग करते हो सरकार से मंतरी आजाते हैं जो आ रही है उनको इतना भोग देखने को मिला के गाड़ीयों गार्यों हो जो गार्यों का मेंटनेश रहता है वह भी खराब हो जाएगा दिन पर ते दिन जो पाहिसाब से जो गाड़ी वाले से मैंने बात किया उस हिसाब से मेरे को लग रहा है कि 7-8 साल से जो बता रहें कि रोड बनने को नहीं है और जो रोड की दसा है वह आप दिखाए कैमरामें से तोड़ा बोलना चाहूंगा और कुछ साती इधर गाउं से आई हुए हैं तो उनसे भी हम जानेंगे कि इस गाउं कि क्या रोड कभसे नहीं बना है वह पूरी बातित इंसे बात चीट करना चाहूंगा कोई एक साथी मेरे से जो बात करना चाहे वो भाई मेरे साथ है एक बार रख रम रब जी तो आपका तो अभी वर्तमान के यहां के विदाइक कोन है नरेंदर जी बुदानिया जी से मैं अपील करना चाहूंगा अगर हमारा अगर यह समाचार एक ख़वर उनको अगर मिले तो पलीज इस ख़वर की तरफ द्यान दे और रोड का जो है बहुत बुरी दसा हो चुकी है उसकी और उनसे भी मैं गुजारिश करता हूं कि इस रोड की तरफ से ध्यान दिया जाए क्योंकि मैं माने मुं विदाइक जी से भी मैं करना चाहूंगा फिल कि उनके जो भी कोटे से कुछ सिस्टम बनता है तो इस रोड की तरफ द्यान दीजिएगा जो गणमाने व्यक्ति है ही मेरा साथ ही बात करें आकरεις बाइसाब यह दुर दरसा एक कमसे कम दश साल से हो रही है ऐसा क्यों कारण क्या इसका बीचे यहदर कोई लोग नेताजय ह्माते हैं तो टाइम के ओपर वोट नहीं मिलते हैं देता ही और अजल आते भी हैं लेकिन जदा दूर दूर से उसरह एक मिन्ट एक मिन्ट एक मेरी बाद सुनों आप मेरी बाद सुनों आप गाली मत इजी किसी को पूरा इसको देखेगा ए मैं आपसे गुजारिश करना चाहूं आपको कितनी तकलीब ही इदराने में आप सारी है पच्छा क्या तकलीब ही आपको मतलड़ा आप गाड़ी का में अच्छा नवाट गाड़ी कितने साल से प्रेसा ना इदर के दर की दशाल नहीं तो आप जो यह के माननी जो विदायक जी हैं एंपी सबसे क्या संदेश देना अब आप आपके बास जो बूट लेने के प्रोबलम पहुत आ रही है लेकिन इसमें यहां पर जो बुडाणिया जी है यहां कुछ नहीं करें विदायक जी का क्या नाम इंदर का जो आपके भी नहीं चले अचा तानानागर से विदायक नरेंदर बुडाणिया जी है वाके नहीं गई नहीं गई एक बार आकर गए थे कि रोड बनाएंगे उस प्रोड नहीं किया यहां पर कह रहे थे कि वह करवादियों वह करवादियों कुछ नहीं किया तो वान्नी विदायक जी से मैं अफिल करना चाहूंगा कि इस रोड की तरफ द्यान दीजिएगा लोग यहां की जनता सात्यम राजफुरा जो हडियाल रोड है बहुत प्रेशान है और मैं आपको रोड का दिखा रहा हूं जो दरसे है बहुत बुराल है जनता प्रेशान है जो गाड़ी वाले हैं बड़ी गाड़ी लेक्या है गाड़ी का मेंटनेस खराब होता है जो बहुत प्रोड होते हैं उनका जुम्हेदार कौन है और जो वाई मेरे साथ यह उनसे भी मैं कुछ बात करना चाहूंगा जी नमस्कार कितना पुप्रेशानी विद्रानेवी बाइक से रोड के आलत को देखते हैं इसको मैं पकड़ना को दिकती है रोड की आलत है तार्नेगर और सात्यों के बीच बहुत ही खराब है और यह अडियालता की फिलकुल टुटी-फुटी है और इदी इसमें सुधार हो जाए तो आम बात करना चाहे रहा हूं क्या कहना चाहेंगे हम तो यह कहना चाहेंगे यह तो हमारा टेक्स पूरा माफ किया जाए बिलकुल सही बात है ठीक है अगर टेक्स माफ नहीं करते हैं तो दो दिन लेट होता है तो प्लेंटी लगती है बिलकुल सही है तो इसके कोई प्लेंटी रजअ सालॹट्द इंगा लकता है त्ल二 घ्रते allग तो पर्मीट का थाक्स अलग से लगता है यह जब सारी काम हो रहे हैं तो फिर यह क्यों नहीं हो रहा है मैंजय टोज़ को मैं गुंडा टैक्स नाम दे रहा हूं उसको गुंदा टैक्स के नाम से जाना जाएगा उसको यह नाम दे गया दो यह नाम देगी है वह गुंडा टैक्स क्यों जी सर क्या कहना सा धीकाइक जी बताई जी बताइए सरकार को और यहां के जो नुमाइंदे हैं उनको यह खुली चेतावनी समझ लेना बया अगर आप लोग ने इसका समधान नहीं किया ना तो आंदोलन के लिए तैयारी कर लो आप लोग सामना करने की क्योंकि जनता यहां पर अपना रोज प्रकट करते हुई एक ह बात है कि यहां पर जन अंदोलन होगा नहीं तो यहां पर माननी MP साहब मैं राहूल कस्वाजी से भी मैं कपील कर रहा हूं और माननी विदायक जी बुडानिया जी से भी मैं अपील करना चाहूंगा कम से कम यहां पर रोड की तरफ द्यान दीजिए क्योंकि लोग इन से आप विदान सभा के अंदर जाते हैं जी वाई बताइए द्रेयरा टूल दादागिरी हो खटे हैं अच्छा चाहँगा और यह कबर हमारे माननीय MP साहब तक भी पूंचाएगा कहां से आयो आप तारनगर से तो उत्र रोड तूटा हुआ है कै अच्छा रोड है कैसा रो बिल्कुल तो गाड़ी भी खराब होती होगी मेंटनेस कराब होता होगा कभी बीच में घड़े रहते हैं अच्छा तो आप सरकार से क्या अपील करोगी क्या कहना चाहोगी अपील तो यह मांदर सब्सक्राइए अच्छा चलिए आप इस खबर को शेर की जीएगा और अच्छा टीवी जैहिन